हे फ्रेंड्स, ओम साई राम। कैसे हैं आप सब? आज हम रीड करने वाले हैं मॉर्निंग में उठते ही Sai Baba Ji के दिव्य संदेश। तीन कार्ड से आपको एक कार्ड चूज़ करना है। टाइमलेस है रीडिंग, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। जनरल है, सभी साइंस के लिए है, ज़रूरी नहीं है सभी से करे। अगर आपसे करे तो please do like, share and comment. And कल काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि मैम आपने वीडियो नहीं डाली, होप आप ठीक हो गए, तो definitely I am fine. And कल मैं थोड़ा सा ऑक्यूपाई थी, कल दुर्गा पूजा थी, अष्टमी पूजा थी, तो पूरा दिन उसी में स्पेंड हो गया, सो सॉरी। तो आज मैं सुबह उठते ही आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आई हूँ, रीडिंग लेकर आई हूँ। I hope आपने अपना कार्ड चूज़ कर लिया होगा। कार्ड नंबर वन जिन्होंने चूज़ किया है, सोल जर्नी। आप लोग किसी सोल जर्नी में हो सकते हैं, किसी स्पिरिचुअल जर्नी में हो सकते हैं। And divine universe angels Baba ji आपको कह रहे हैं, you will be shown the path but you have to walk on it all alone. आपको सब लोग रास्ता दिखाएंगे लेकिन आपको चलना इस पर अकेले ही है। तो कॉन्फिडेंटली चलिए और निराश ना होएं, हिम्मत ना हारें। कार्ड नंबर टू जिन्होंने चूज़ किया है आपके लिए है इग्नोर का card. Talk less about your pains and hurts, don't give them a place in your consciousness. आपको अपने हर्ट्स, अपने पेन, जो भी आपको चीज़ें परेशान कर रही हैं उनको इग्नोर करना है, उनके बारे में कम से कम सोचना है, कम से कम बात करनी है, कम से कम डिस्कशन करनी है। अगर आप ज़्यादा सोचोगे, ज़्यादा डिस्कस करोगे तो वो सबकॉन्शियस माइंड में कहीं स्टोर हो जाएगा और वो कभी भी हील नहीं हो पाएगा। टाइम निकल जाएगा, वो सिचुएशन इम्प्रूव हो जाएगी लेकिन वो हील नहीं हो पाएगा। ओके, तो जो चीज़ें आपके लिए वर्क नहीं कर रही हैं उनको इग्नोर करो और जो वर्क कर रही हैं उन पे वर्क करो। शेल्फ लाइफ, यहाँ पे बाबा जी कह रहे हैं every relationship has a shelf life and ends one day. अगर आप में से कुछ लोगों के रिलेशनशिप टूटे हैं, ब्रेक हुए हैं, किसी ने चीट किया है या किसी की डेथ हुई है, तो बाबा जी कह रहे हैं कि कोई भी चीज़, कोई भी थिंग, कोई भी रिलेशनशिप परमानेंट नहीं होता, हर एक की एक लाइफ होती है। अगर कोई चीज़ लाइफ में आती है तो उसको जाना भी है, ठीक है। तो आप अ, इतना निराश ना हो और जो जा रहा है उसको जाने दो, क्योंकि जब भी कुछ जाता है तो लाइफ में लौट कर कुछ नया ज़रूर आता है। Be positive and be happy always. And ये चीज़ समझ के चलो कि हर एक सिचुएशन, हर एक रिलेशनशिप, हर एक जॉब, हर एक करियर, हर एक छोटी से छोटी चीज़ जो आपके पास आई है वो एक शेल्फ लाइफ के साथ आई है जिसको एक ना एक दिन जाना ही है। तो ये थे आपके कार्ड्स। I hope आपको क्लैरिटी मिली होगी, मोटिवेशन मिला होगा। Thank you so much for watching. If you like, comment box में ओम साई राम जी जरूर लिखें। ओम साई राम।